Hello guys, this is Shankar Pratap Singh and you are watching SPS astrology. दोस्तों, आज हम बात करेंगे कुछ ऐसे लोगों के बारे में जो बाहर जाके पढ़ना चाहते हैं, लेकिन कुछ ऐसे कारण उनके साथ जुड़ जाते हैं जिसके कारण वो बाहर जाके पढ़ाई नहीं कर पाते हैं। कुछ लोगों को टाइम से वीज़ा नहीं मिलता है, कुछ लोगों के पास पैसे नहीं होते हैं, और कुछ लोग जो बाहर जाके पढ़ाई कर रहे हैं वहाँ पर उनकी पढ़ाई प्रॉपर तरीके से नहीं हो पाती है और उसके पीछे बहुत सारे ऐसे कारण हैं जिसके कारण उनकी पढ़ाई नहीं हो पाती है। तो ऐसा कोई योग हमारे बर्थ चार्ट में, हमारे हॉरोस्कोप में बनता है जिसके कारण हम बाहर जाना तो चाहते हैं, पढ़ाई करना तो चाहते हैं, लेकिन प्रॉपर तरीके से हम पढ़ाई नहीं कर पाते हैं और कई बार हम बाहर नहीं जा पाते हैं। तो इसके पीछे के प्लेनेटरी योग को समझने की कोशिश करते हैं और चलते हैं बोर्ड की तरफ। ये है आपका लगन चार्ट, मून चार्ट, चलित चार्ट। तीनों चार्ट में आप ऐसे योग को देख सकते हैं, समझ सकते हैं और ये जान सकते हैं कि आप बाहर जाना तो चाहते हैं, बाहर जाके पढ़ाई कर तो रहे हैं, लेकिन प्रॉपर तरीके से आपकी पढ़ाई क्यों नहीं हो पा रही है। अगर हम फॉरेन सेटलमेंट की बात कर रहे हैं, बाहर जाके पढ़ने की बात कर रहे हैं, तो उसके लिए हमें कुंडली के ट्वेल्थ हाउस को देखना होगा। ट्वेल्थ हाउस का संबंध है फॉरेन सेटलमेंट से, और फोर्थ हाउस को देखना होगा because fourth house का संबंध है आपकी प्राइमरी एजुकेशन से। फिफ्थ हाउस को भी देखना होगा, फिफ्थ हाउस का संबंध है आपकी सेकेंडरी एजुकेशन से, और नाइन्थ हाउस को भी देखना होगा, नाइन्थ हाउस का संबंध है डिग्री डिप्लोमा कोर्सेज से। तो ट्वेल्थ हाउस का लॉर्ड अगर फोर्थ हाउस में, फिफ्थ हाउस में या नाइन्थ हाउस में प्लेस्ड होता है तो बाहर जाके पढ़ाई करने का योग आपके बर्थ चार्ट में बन जाता है। सेम इसी तरीके से अगर फोर्थ हाउस का लॉर्ड, फिफ्थ हाउस का लॉर्ड या नाइन्थ हाउस का लॉर्ड अगर ट्वेल्थ हाउस में होता है तब भी बाहर जाके पढ़ाई करने का योग बन जाता है। और बाहर देखो घंटी बज रही है, अब पता नहीं घंटी क्यों बज रही है, किस लिए बज रही है, वो तो भगवान ही जाने। वैसे आजकल घंटियाँ ही बज रही हैं। तो मैंने आपको बताया कि ट्वेल्थ हाउस का लॉर्ड अगर फोर्थ हाउस में, फिफ्थ हाउस में और नाइन्थ हाउस में होता है, या फोर्थ हाउस, फिफ्थ हाउस और नाइन्थ हाउस के लॉर्ड्स अगर ट्वेल्थ हाउस में प्लेस्ड होते हैं तो आपकी कुंडली में बाहर जाके पढ़ाई करने का योग बनता है। लेकिन ट्वेल्थ हाउस का लॉर्ड अगर रेट्रोगेट होता है और उसकी प्लेसमेंट अगर फोर्थ हाउस में या फिफ्थ हाउस में या नाइन्थ हाउस में होती है तो बाहर जाके आप पढ़ाई तो करना चाहते हैं, लेकिन बीच-बीच में कुछ कारणों के कारण आपकी जो पढ़ाई है वो अटक जाती है या आपको बीच-बीच में प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ती है। सेम इसी तरीके से अगर फोर्थ हाउस का लॉर्ड या फिफ्थ हाउस का लॉर्ड या नाइन्थ हाउस का लॉर्ड अगर इनकी पोजीशन भी ट्वेल्थ हाउस में ऐसी ही होती है, मतलब अगर ये भी रेट्रोगेट होते हैं और ट्वेल्थ हाउस में इनकी प्लेसमेंट होती है, तब भी आपको ऐसी प्रॉब्लम को फेस करना पड़ सकता है। दूसरा, आपको एक चीज और भी देखनी है कि ट्वेल्थ हाउस का लॉर्ड कहीं कम्बस तो नहीं है, फोर्थ हाउस का लॉर्ड कहीं कम्बस तो नहीं है, फिफ्थ हाउस का लॉर्ड कहीं कम्बस तो नहीं है और नाइन्थ हाउस का लॉर्ड कहीं कम्बस तो नहीं है, ये भी आपको देखना है। और आपको ये देखना है कि सैटर्न की प्लेसमेंट कहां पर है। सैटर्न की प्लेसमेंट आपके बर्थ चार्ट में कहीं भी हो सकती है, लेकिन सैटर्न का एस्पेक्ट अगर ट्वेल्थ हाउस में, फोर्थ हाउस के ऊपर, नाइन्थ हाउस के ऊपर, सॉरी फिफ्थ हाउस के ऊपर या नाइन्थ हाउस के ऊपर पड़ता है, तब भी आपको पढ़ाई में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम का सामना करना पड़ सकता है। सेम इसी तरीके से राहु और केतु की प्लेसमेंट भी अगर ट्वेल्थ हाउस में, फोर्थ हाउस में, फिफ्थ हाउस में, नाइन्थ हाउस में होती है या नाइन्थ हाउस के लॉर्ड के साथ होती है या फिफ्थ हाउस के लॉर्ड के साथ होती है, फोर्थ हाउस के लॉर्ड के साथ होती है या ट्वेल्थ हाउस के लॉर्ड के साथ राहु और केतु की प्लेसमेंट होती है, तब भी आपको ये प्रॉब्लम फेस करनी पड़ सकती है। या इनके लॉर्ड्स यानी ट्वेल्थ हाउस का लॉर्ड, फोर्थ हाउस का लॉर्ड, फिफ्थ हाउस का लॉर्ड, नाइन्थ हाउस का लॉर्ड, इनकी प्लेसमेंट आपके बर्थ चार्ट में कहीं भी हो, लेकिन राहु और शनि और केतु के साथ अगर इनकी प्लेसमेंट होती है या राहु शनि केतु का उनके ऊपर एस्पेक्ट पड़ जाता है, तब भी आपको ऐसी प्रॉब्लम का सामना करना पड़ सकता है कि आप बाहर जाना तो चाहते हैं लेकिन प्रॉपर तरीके से सारी कोशिश को करने के बाद भी आप बाहर नहीं जा पाते हैं। तो अगर आपके बर्थ चार्ट में भी कोई ऐसा योग बनता है और उस योग को अगर आप जानना चाहते हैं तो उसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और अगर आप हमसे बात करना चाहें, कंसल्ट करना चाहें, पर्सनली हमसे मिलना चाहें, तो आप हमारी वेबसाइट के थ्रू, हमारे ऐप के थ्रू हमसे मिल भी सकते हैं, हमसे बात भी कर सकते हैं और हमसे कंसल्ट भी कर सकते हैं। So guys, take care, love you all and good bye.